नमस्कार and welcome to all of you in Global Lookout. दोस्तों, आप लोग को याद होगा लास्ट ईयर ही इंडिया की जो Navy है उसने अपने जो उसका फ्लैग था जिसको इंसिग्निया कहा जाता था या फिर आप लोग कह सकते हो निशान कहा जाता था Navy का, उसमें कुछ बदलाव किए थे। 2 सितंबर 2022 को ये बदलाव किए गए थे और ये देख सकते हो आप लोग यहाँ पर ये जो है ना, ये Navy का पुराना वाला इंसिग्निया हुआ करता था और ये फिर उसने नया बनाया। तो 2 सितंबर 2022 को आप लोग कह सकते हो इसको चेंज करके इस तरीके से कर दिया गया। और ये जो रेड कलर का यहाँ पर क्रॉस देख रहे हो ना आप लोगों को, क्रॉस पता होगा आप लोग को, क्रिश्चियंस होली माना जाता है, तो ये काफ़ी टाइम से चला आ रहा था और इस चीज़ को कहा जाता था सेंट जॉर्ज क्रॉस। लेकिन Navy ने डिसाइड किया कि हम लोग इसको बदल देंगे और इस तरीके का आप बना दिया गया। यहाँ पर अगर आप लोग देखो, ये जो ऑक्टागोनल शेप आप लोग को दिख रहा है, ये आप लोग को मैं बता दूं कि छत्रपति शिवाजी का जो एम्बलम था ना, उससे इंस्पायर्ड था। दो बॉर्डर लाइन यहाँ पर जो बनी है गोल्डन शेप में, ये उससे इंस्पायर है। और ऑक्टागोनल शेप यहाँ पर जो है ये शो करता है कि Navy की जो आठों दिशाओं में नज़र है या फिर आठों दिशाओं में काम कर पाने की जो कैपेबिलिटी है, ऑपरेशन कर पाने की जो कैपेबिलिटी है उसको। और इस चीज़ में आप लोग देख सकते हो यहाँ पर लिखा होगा छोटा सा शमनोर वरुणा। वरुणा मतलब आप लोग को पता होगा वरुण देव जो है वो पानी के देवता आप लोग कह सकते हो एक तरीके से माने जाते हैं, जिसका मतलब है वरुण देव जो है उनकी कृपा आप लोग कह सकते हो एक तरीके से बनी रहे, ये कहा गया है इसमें। संस्कृत वर्ड है ये, संस्कृत लैंग्वेज है, आप लोग समझ पा रहे होगे। तो इस तरीके के जो बदलाव है वो लाए गए थे। और ये तो देखो बहुत रिसेंट वाला जो बदलाव है वो है। उसके अलावा मैं अगर आप लोग को बता दूं ना, तो इस समय की जो गवर्नमेंट है, मोदी गवर्नमेंट, ये काफ़ी टाइम से इस चीज़ को काफ़ी इंपॉर्टेंट समझी हुई है कि जितने भी आप लोग कह सकते हो कि British legacy है, जितने भी गुलामी के टाइम से चली हुई आ रही चीज़ है, जिनका आज के टाइम में कोई यूज़ नहीं है, बिना मतलब कि ये चल रही है और हम लोग को एक तरीके से याद दिलाती है हमारे जो गुलामी का टाइम था उसका, उस चीज़ को ये लोग कम्प्लीटली ख़त्म करना चाहते हैं। गुलामी की मानसिकता को आप लोग कह सकते हो जिसकी वजह से ये कम्प्लीटली ख़त्म करना चाहते हैं। और इसी दिशा में गवर्नमेंट ने बहुत से स्टेप लिए हैं पिछले कुछ सालों में, वो सारे मैं आप लोग को बताऊंगा। लेकिन ये वीडियो जिसलिए मैं बना रहा हूँ, हाल में जो बहुत रिसेंटली स्टेप लिया गया है, ये भी Navy की तरफ से ही लिया गया। दरअसल हुआ क्या है कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये आर्टिकल, इसमें साफ लिखा है Indian Navy ends colonial legacy of carrying batons with immediate effect. दरअसल होता क्या है कि इस तरीके की पिक्चर आप लोग ने काफ़ी ज़्यादा देखी होगी। यहाँ पर ये जो स्टिक है ना, चीज़ को कहते हैं हम लोग Baton. और ये चीज़ केवल Indian Navy में ही नहीं होती, बल्कि आर्मी में भी अगर आप लोग देखो और एयरफोर्स में भी अगर आप लोग देखो तो इस तरीके की स्टिक जिसको Baton कहा जाता है, ये कमांडिंग ऑफिसर या फिर इससे ऊपर भी जितने भी ऑफिसर होते हैं ना, उनके पास रहता है हमेशा। और ये आप लोग कह सकते हो कि पोस्ट के हिसाब से रहता है, जो एयरो रैंक का ऑफिसर है उसका Baton अलग दिखता है, उससे लोअर का अलग दिखता है। और इस तरीके की चीज़ें जो है ना वो पूरे force लेके चलती है।
तो एयरफोर्स और आर्मी का तो अभी रहने दो आप लोग, उसमें इस तरीके का कोई डिसीजन नहीं लिया गया। लेकिन Navy में मैं अगर आप लोग को बताऊँ ना, इस चीज़ को कैरी करने का जो तुरंत से बंद कर दिया गया, यानी कि अब इसको हमेशा आप पास में नहीं रखना पड़ेगा। और ये चीज़ एक आप लोग कह सकते हो कि कॉलोनियल लेगेसी जो है वो शो करती थी। दरअसल होता क्या था ना कि देखो, कॉलोनियल पीरियड जो था ना, ये आप लोग जानते होंगे कि एक बहुत दुनिया में कम देखे जाने वाला एग्जाम्पल था। कुछ चुनिंदा लोगों ने दूसरे कंट्री से आके हमारे लोगों की ही मदद से हम ही लोगों पे राज कर लिया था। आप लोग को पता होगा कि जो भी आर्मी हुआ करती थी या फिर पुलिस के जो लोअर रैंक के अधिकारी हुआ करते थे, आर्मी भी, भी लोअर रैंक के ही होते थे, और जितनी भी फोर्सेस होती थी उसमें जो लोअर रैंक के ऑफिसर्स कह लो आप लोग या फिर जो भी पोस्टेड होते थे वो सब इंडियंस ही होते थे। और इन्हीं इंडियंस की मदद से जो कि लार्ज नंबर में होते थे, पूरे कंट्री पे अंग्रेजों ने राज किया था। और ये पूरा सिस्टम जो अंग्रेजों का था, ये आप लोग कह सकते हो एक तरीके से डिपेंडेंट था पावर की हायरार्की पे। इतना ज़्यादा जो पावर का गैप था सीनियर ऑफिसर और उसका जूनियर ऑफिसर जो था उसमें बना दिया गया था, जिसके चलते क्या हो कि कभी भी जो रैंक का ऑफिसर है ना, वो बिना सवाल किए, बिना आप लोग कह सकते हो सेकंड थॉट के जो अपर ऑफिसर है उसके जो भी ऑर्डर है उसको मानने को तैयार हो, किसी भी तरीके का कोई भी डाउट उसके अंदर ना हो, सिर्फ सीनियर ऑफिसर अगर एक बार कह दे तो तुरंत ये जो ऑर्डर मानना है इसके लिए तैयार हो जाए। इसीलिए ये जो पावर की हायरार्की है इसको बहुत ज़्यादा एग्जैजरेट किया गया था और एक तरीके की मानसिकता बनाने की कोशिश की गई थी कि लोअर रैंक के और जो ऑफिसर उसके दिमाग में हमेशा ये रहे कि अपने सीनियर का ऑर्डर ना फॉलो करना या फिर अपने सीनियर के ऑर्डर पे सवाल उठाना, ये सिर्फ एक गलती नहीं है, ये एक सिर्फ एक आप लोग कह सकते हो कि अपनी ड्यूटी से पीछे हटने वाली बात नहीं है, बल्कि एक बहुत बड़ा गुनाह है। इस तरीके की मानसिकता बनाने की कोशिश की गई थी ताकि कभी भी जो लोअर रैंक के इंडियन ऑफिसर्स थे ना, इंडियन आप लोग कह सकते हो सोल्जर्स थे या फिर इंडियन रैंक के कुछ ऑफिसर्स भी थे, वो बिना सवाल किए अगर अंग ऊपर वाला जो अधिकारी है वो कह दे तो अपने ही लोगों पे ये गोली चलाने को भी तैयार हो जाए। यही चीज़ हम लोग ने देखा था जलियांवाला बाग में, आप लोग को याद होगा, जो गोली जिन लोगों ने चलाई थी आप लोग को याद होगा, उसमें से बहुत से लोग इंडियंस भी थे। सिर्फ एक बार जनरल डायर के ऑर्डर देने पे उन लोग ने अपने ही लोगों पे, ये जो ट्रुप्स थे इसमें मैं आप लोग को बता दूं गोरखा लोग थे, पठान्स थे, इनने अपने ही लोगों पे आप लोग कह सकते हो जो गोली है उस चलाने से पहले नहीं सोचा। दरअसल इस तरीके की जो मानसिकता इसमें इन लोगों में इतनी भर गई थी कि सीनियर ऑफिसर कह रहा है वो हम लोग को करना ही पड़ेगा, उसमें कुछ भी गलत नहीं हो सकता है। और इसी चीज़ को करने के लिए जो पावर का गैप है आप लोग कह सकते हो उसको काफ़ी ज़्यादा एग्जैजरेट किया गया था। इसीलिए काफ़ी ज़्यादा इस तरीके की जो सिंबॉलिज्म वाली चीज़ें थी उसको यूज़ किया गया था इस पावर को एग्जैजरेट करने के लिए।
तो पूरा जो उनका सिस्टम था ना, आप लोग कह सकते हो, वो दबाने के लिए नीचे वाले जो ऑफिसर्स थे या फिर नीचे वाली जो आम जनता थी उनको दबाने के लिए बनाया गया था। इसीलिए उस टाइम पे ये जो स्टिक था ये भी एक तरीके का सिंबल की तरह यूज़ किया जाता था। ये भी आप लोग कह सकते हो कि पावर का जो अथॉरिटी है उसको शो करता था। जो सीनियर ऑफिसर होता था उसके पास इस तरीके की स्टिक होती थी, उससे सीनियर ऑफिसर के पास अलग तरीके की स्टिक होती थी और वो हमेशा लेके चलता था। लेकिन आज के टाइम में क्योंकि इंडिया आज़ाद हो चुका है, आज जो Navy है, आर्मी है या फिर एयरफोर्स है, इनका काम नीचे वाले लोगों को दबाना नहीं है, लोगों को आप लोग कह सकते हो डराना धमकाना नहीं है, बल्कि उनके लिए सर्व करना है। इसीलिए इस तरीके की सिंबॉलिक चीज़ का आज के टाइम में कोई यूज़ नहीं है। और इसी चीज़ को देखते हुए ये जैसा कि मैंने आप लोग को बताया, ये रूल लाया गया है कि अब हमेशा इस चीज़ को, इस आप लोग कह सकते हो कि Baton को कैरी करने की ज़रूरत नहीं है किसी भी आर्मी के किसी भी रैंक के ऑफिशियल्स को। तो ये भी एक नया डिसीजन आप लोग कह सकते हो, एक इसी लाइन में जो कॉलोनियल लेगेसी है उसको ख़त्म करने के लाइन में एक इंडिया की गवर्नमेंट ने या फिर Navy ने आप लोग कह सकते हो लिया है। Indian Navy का ये कहना है कि जो भी Amrit Kaal है उसमें इस तरीके की चीज़ों का कोई भी ज़रूरत नहीं है। Amrit Kaal आप लोग को पता होगा कि 2022 में इंडिया ने 75 साल ऑफ इंडिपेंडेंस जो है उसको पूरा किया है और 2047 तक हम लोग 100 साल जो है वो पूरा कर लेंगे। तो ये जो आप लोग कह सकते हो 25 साल का टाइम है 2022 से लेके 2047 तक का, इसको कहा जा रहा है Amrit Kaal. और इस टाइम में इंडिया ने पांच प्रण लिए हैं। पांचों प्रण को यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। सबसे पहला है इसमें इंडिया को एक डेवलप्ड कंट्री बनाना है 2047 तक। दूसरा है colonial mindset जो है इसको ख़त्म कर देना है पूरी तरीके से, और इसी लाइन में ये जो डिसीजन है ये भी लिया गया है। उसके अलावा फिर आप लोग कह सकते हो कि तीसरा है जो अपने रूट्स है उसमें प्राइड महसूस कराना है, इस तरीके की अपनी जो मेंटेलिटी है वो डेवलप करना है कि हमें अपने ही कल्चर में, अपने ट्रेडिशन में गर्व फील हो। और उसके अलावा फिर यूनिटी है, बहुत इंपॉर्टेंट है इंडिया जैसी डाइवर्स कंट्री के लिए। उसके अलावा आप लोग कह सकते हो कि एक सेंस ऑफ ड्यूटी की जो फीलिंग है वो होनी चाहिए इंडिया के अंदर, इस चीज़ को डेवलप करना है। इसीलिए इसी प्रण को देखते हुए या फिर इसी चीज़ों को देखते हुए इंडिया की जो Navy है उसने ये डिसीजन लिया है कि इस Baton को अब हम लोग हमेशा कैरी करके नहीं रखेंगे, इस तरीके का कोई भी रूल जो है उसको Indian Navy में से हटा देंगे। उसके अलावा पिछले कुछ सालों में जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया, बहुत से इस तरीके के जो डिसीजन है वो इंडिया की गवर्नमेंट द्वारा लिए गए हैं इसी colonial mindset को ख़त्म करने के लिए। तो इसमें सबसे पहले तो जैसे कि आप लोग को पता होगा कि जो राजपथ था उसका नाम चेंज करके कर्तव्य पथ रख दिया गया है। राजपथ आप लोग को पता होगा कि इसका इंग्लिश में ट्रांसलेशन अगर आप लोग करोगे तो ये कहलाता था किंग्स वे। और George five, emperor George five जब इंडिया में आए थे तो उनको ऑनर करने के लिए इस रोड का नाम जो है वो राजपथ रखा गया था। लेकिन इसको अब बदल के कर्तव्य पथ रख दिया गया, जिसका आप लोग मतलब जो है वो सिंपल हिंदी है ये समझ पा रहे होगे कि वे ऑफ ड्यूटी है।
फिर रेस कोर्स रोड आप लोग ने सुना होगा, सेवन रेस कोर्स रोड जो है वहाँ पर प्राइम मिनिस्टर का ऑफिस और प्राइम मिनिस्टर का जो आप लोग कह सकते हो कि ऑफिशियल रेसिडेंस है वो हुआ करता था। इस रेस कोर्स का नाम भी चेंज करके रख दिया गया था लोक कल्याण मार्ग। अभी आप लोग से कोई पूछे कि इंडिया के जो प्राइम मिनिस्टर है उनका ऑफिस या फिर उनका वर्क रेसिडेंस कहाँ है, ऑफिशियल रेसिडेंस कहाँ है, तो ये सेवन रेस कोर्स मत बोलना, सेवन लोक कल्याण मार्ग बोलना। फिर इसके बाद एक और इसी तरीके का डिसीजन लिया था, इसके बारे में भी आप लोग को पता होगा कि 1500 ऐसे कानून जो अंग्रेजों के टाइम से चले आ रहे थे जिसका आज के टाइम में कोई भी इस्तेमाल नहीं था, ये एक तरीके से ऑब्सोलीट हो चुके थे, इसको इंडिया की गवर्नमेंट ने ख़त्म कर दिया। दरअसल आप लोग को पता होगा कि बहुत से ऐसे कानून है ना जो उसी टाइम से चलते आ रहे हैं और कई के बारे में तो हमारे जो लोग हैं उनको पता भी नहीं है, ये कई किताबों में दबे हुए हैं और कई जिसके बारे में पता है जैसे कि आईपीसी वगैरह हो गया, ये ठीक है, चलो ये आईपीसी वगैरह चल रहा है, आज का आज भी इस्तेमाल हो रहा है, ये उतना ख़राब नहीं हुआ है, उसका आज भी ये यूज़ में लाया जा सकता है, तो ये तो ठीक है। लेकिन जैसा कि मैंने आप लोग को बताया कई जो है वो सिर्फ किताबों में दब चुके हैं। तो ऐसे 1500 कानून को जो इंडिया की गवर्नमेंट है उसने ख़त्म कर दिया था 2014 में। उसके अलावा आप लोग को पता होगा कि हमेशा होता क्या था कि जो रेलवे का बजट है और जो जनरल बजट है इस दोनों को अलग-अलग पेश किया जाता था और जिसका कोई रीज़न था नहीं था, बस ये अंग्रेज़ों के टाइम से चला आ रहा था तो इसलिए आज भी ये चलता रहता था। इसको आप लोग को याद होगा कि 2017 में बदल के एक ही में बना दिया गया। अब जनरल बजट के अंदर ही जो रेलवे का बजट है वो भी पेश किया जाता है, अलग से इसके लिए जो बजट है वो पेश नहीं किया जाता है। बजट ही में एक और चेंज लाया गया था, पहले जो है वो लास्ट डे ऑफ फरवरी को जो बजट है वो पेश किया जाता था, उसको बदल के अब एक फरवरी से यानी फर्स्ट डे ऑफ जो फरवरी है उससे पब्लिश किया जाने लगा है। उसके अलावा नेताजी सुभाष चंद्र बोस जो है उनकी प्रतिमा इंडिया गेट पे लगाई गई है हाल में, आप लोग को पता होगा। और साथ ही साथ जो कैनोपी है ना उस पर भी ये जो इनकी प्रतिमाएं लगाने की बात हो रही थी। इस कैनोपी में आप लोग को मैं बता दूं कि 1968 तक जो किंग जॉर्ज फाइव थे उनकी प्रतिमा हुआ करती थी, अब इसको हटा दिया गया था 1968 में और अब डिसीजन लिया गया कि सुभाष चंद्र बोस जो है उनकी यहाँ पर प्रतिमा लगाई जाएगी। फिर रिपब्लिक डे की जो परेड होती है उसमें बीटिंग द रिट्रीट जो सेरेमनी होती है ना, उसमें अगर आप लोग देखो तो पहले जो सॉन्ग या फिर जो भी आप लोग कह सकते हो धुन बजती थी पीछे, वो बजती थी अबाइड विथ मी, और अब जो इसको है चेंज करके एक नई सॉन्ग, इसके बारे में आप लोग ने सुना होगा, काफ़ी बार बचपन से हम लोग सुनते आ रहे हैं, मेरे वतन के लोगों जो है कवि प्रदीप जी की, उसको अब शुरू किया गया है बजाना। प्लस सितार, संतूर, तबला, इस तरीके के जो इंडियन इंस्ट्रूमेंट है उनका इस्तेमाल लाया गया है रिपब्लिक डे के परेड में, जो कि आप लोग कह सकते हो कि अपना कल्चर, अपना ट्रेडिशन जो है उससे और इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की गई है इस परेड को। इस तरीके के बहुत से डिसीजन, ये तो एक दो चीज़ हैं जो मैं गिना पा रहा हूँ। हाल में आप लोग को पता होगा कि जो अंडमान एंड निकोबार है उसमें भी नाम कुछ आइसलैंड्स के जो है वो चेंज किया गया, जैसे कि रोज आइसलैंड का नाम चेंज करके नेताजी सुभाष चंद्र बोस आइसलैंड रख दिया गया है। नील आइसलैंड का नाम चेंज करके शहीद द्वीप रख दिया गया है और ऐसे ही एक आइसलैंड हैवलॉक आइसलैंड, उसका नाम चेंज करके स्वराज द्वीप रख दिया गया है। तो इस तरीके के बहुत से डिसीजन लिए गए। एक औरंगजेब रोड हुआ करती थी, आप लोग को याद होगा, उसका नाम चेंज करके अब्दुल कलाम रोड रख दिया गया है। डलहौजी रोड, डलहौजी रोड जो हुआ करती थी उसका नाम चेंज करके सिखो, दारा शिकोह रोड रख दिया गया। तो इस तरीके के नाम चेंज तो बहुत ज़्यादा ही किए गए और ये सारे डिसीजन जैसा कि मैंने आप लोग को बताया गया, लाए गए हैं, किए गए हैं, जो इंडियंस हैं उनके अंदर से गुलामी की मानसिकता है उसको ख़त्म करने के लिए। अब उसी लाइन में एक और ये डिसीजन जो है Navy ने लिया है, जो Baton है उसको ख़त्म कर देने का, और ये भी आप लोग कह सकते हो काफ़ी सही, काफ़ी अच्छा जो डिसीजन है वो लिया गया। तो ये था पूरा video guys. I hope video आपको अच्छा लगा होगा, इसे लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। That's all, have a nice day, take care.